नमस्कार, खबरें अभी तक पर मैं हूं आपके साथ नेहा वाली और नारायण भविष्यवाणी में आप सभी का स्वागत है। स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर नारायण आचार्य जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी नमो नारायण जी।
तो आपके जीवन में कोई भी समस्या हो उसका समाधान अगर आप चाहते हैं तो आप नारायण भविष्यवाणी में नारायण जी से अपने सवालों का जवाब जान सकते हैं। टीवी स्क्रीन पर लगातार फोन नंबर जो है फ्लैश हो रहा है, तो आप कॉल कर सकते हैं। नारायण जी, सबसे पहले आज हम बात करेंगे किसानों को लेकर, क्योंकि किसान जो होते हैं देश का अन्नदाता होते हैं, अनाज उगाते हैं जिससे कि हम सभी का पेट भरता है।
जी। जी। जी।
तो किसानों की बहुत सारी समस्याएं होती हैं कि वो कृषि करते हैं, फसल उगाते हैं, पर उनकी फसल से उन्हें ज़्यादा लाभ, ज़्यादा मुनाफा कई बार नहीं मिल पाता।
जी। हम्म। जी। जी।
तो उनसे जुड़े कोई उपाय जो हमारे किसान भाइयों के लिए काफ़ी फायदेमंद हो, लाभदायक हो।
जी। नमो नारायण जी, जय किसान jai jawan. ओम मंगलम bhagwan vishnu मंगलम गरुड़ध्वज मंगलम पुंडरीकाक्षाय मंगलाय स्तनो हरे। पूरे विश्व का कल्याण हो, सभी का मंगल हो। आज बात करेंगे किसान भाइयों के ऊपर। जो किसान भाई हैं, पूरे देश की जो सिस्टम है, जो पूरे देश की जो अर्थव्यवस्था है, वो किसानों के ऊपर होती है। और सरकार की अगर हम देखें या किसी भी सरकार की देखें, आज तक किसानों के ऊपर कोई भी ध्यान नहीं देता। किसान एक ऐसा इंसान है जो सबका पालन पोषण करता है। और मैं तो किसान को bhagwan vishnu का नाम दूंगा कि हर वो किसान जो खेती करता है वो bhagwan vishnu का रूप है।
बिल्कुल, किसान ही है जिनकी वजह से अन्न उगा, उगाया जाता है और सभी का पेट जो है भरते हैं।
क्योंकि शास्त्रों में जी, शास्त्रों में कहते हैं कि जी।
तो पहले कॉलर हरीश फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। हरीश, नारायण भविष्यवाणी में बहुत बहुत स्वागत है आपका, अपना सवाल रखिए।
हेलो।
जी।
हाँ, नमो नारायण जी, हरीश जी।
नमो नमो नारायण जी।
हाँ, नारायण भविष्यवाणी में स्वागत है, बताइए हरीश जी।
मैं ये कह रहा था जी, हाँ हाँ जी हाँ जी, मेरे को ना जी अपने ब्रदर के बारे में पूछना जी।
जी बताइए नारायण जी, क्या नाम है उनका?
उनका जी गौरव मंगला।
गौरव मंगला।
हाँ जी।
जी बताइए गौरव जी का डेट ऑफ बर्थ और समय बताइए आप।
उनका है जी तेईस अप्रैल उन्नीस सौ बानवे जी।
तेईस अप्रैल नाइन्टी टू, समय बताइए नारायण जी।
सात बज के छः पी एम जी, जींद।
सात बज के
छः पी एम।
छः पी एम जींद का।
हाँ जी, जींद का जी।
जी क्या पूछना चाहेंगे आप इनके लिए?
हाँ जी, इनका जी मतलब कारोबार उनका इनका कैसे रहेगा और कब तक इनका शुरू हो जाएगा अच्छा काम वगैरह?
देखिए नारायण जी, तुला लगन का जन्म बनता है और तुला लगन के अंदर क्या तीन ग्रह इनके तीसरे स्थान पे बैठे हैं। अब राहु और चंद्रमा का जो विशेष योग है तीसरे घर में, वो थोड़ा सा क्या है, व्यापार में पार्टनरशिप को नहीं चलने देता।
एक तो इनको पार्टनरशिप से बचना चाहिए, दूसरी बात इनके होरोस्कोप को यदि हम ध्यान से देखते हैं तो वर्तमान के अंदर इनको अभी राहु की महादशा भी चल रही है। एक गोमेद का पत्थर पहनाइए आप इनको, चांदी की अंगूठे में, दाहिने हाथ की पहली उंगली में, मिडिल फिंगर में, और दूसरा मोर के पंख इनके सिराने पे रखिए। और तीसरा नारायण जी इनको बोलिए मन लगाकर काम करें, क्योंकि राहु की महादशा मन को विचलित करती है, कंफ्यूज करती है, डबल माइंड करती है, क्या करें क्या ना करें। तो आप इनको और दूसरी बात हम इनको सलाह देंगे कि बिजनेस ही करें, जॉब की तरफ बिल्कुल ना जाएं। बिजनेस के योग बड़े शानदार हैं, आने वाला वक्त बड़ा शानदार होगा और बहुत ये हाइक पे बहुत ऊंचे तरक्की करेंगे, बहुत अच्छा समय इनका आ रहा है आगे। सो अप्रैल से इनका गोल्डन टाइम आ रहा है सन 2018 से। नमो नारायण जी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। अगले कॉलर गुलशन फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। गुलशन, नारायण भविष्यवाणी में बहुत बहुत स्वागत है आपका, अपना सवाल रखिए।
पंडित जी प्रणाम।
हाँ नारायण जी, नारायण जी।
ये ना मैंने बेटे के बारे में पूछना था।
जी देवी जी बताइए, नाम बताइए उनका।
नाम Piyush,
Piyush, date of birth बताइए देवी जी।
सतारह अगस्त उन्नीस सौ छियानवे,
सतारह अगस्त 96, समय बताइए।
सुबह एक बजकर बावन मिनट, सोलह तारीख रात को हुआ था।
जी
सोलह तारीख रात को,
जी जी जी। जन्म स्थान बताइए आप।
सोलह सन उन्नीस सौ छियानवे,
जी जी, जन्म स्थान बताइए देवी जी।
फतेहाबाद हरियाणा।
जी देवी जी, क्या जानना चाहेंगे आप इनके लिए?
एक तो गुरु जी, एक तो इसके स्वास्थ्य के बारे में जानना है
जी
और एक उसका ना किसी ने जेल का योग बताया है। गुरु जी सभी योग है ना उसकी कुंडली में खराब है, कृपा करके बताइए।
नहीं नहीं, कोई घबराने की बात नहीं है। ऐसे मंगल शुक्र जब लगन में एक साथ बैठते हैं, थोड़ा प्रेम योग बना देते हैं, थोड़ा बहुत जीवन में क्या है लड़की वड़की के मामले में थोड़ा सावधान रहें, बाकी कोई परेशानी वाली बात नहीं है ऐसे, और कोई बिल्कुल घबराने वाली बात नहीं है। आप इन ये मान के चलिए कि इनके जो ग्रह हैं नवंबर 2018 तक थोड़ा सा इनको क्या पॉजिटिव मोटिवेट कीजिए और इनका थोड़ा सा ध्यान रखिए। उपाय के तौर पर डेली हनुमान चालीसा का पाठ करें, लाल रंग का रुमाल हमेशा अपने पास रखें, जरूर कल्याण होगा, कोई घबराने की बात नहीं। और मोर के पंख भी इनके हो सके तो सिराने पे रखिए। नमो नारायण देवी जी।
चलिए, उम्मीद करते हैं कि आपके सवाल का जवाब आपको मिल गया होगा। अगले कॉलर नरेश फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। नरेश, अपना सवाल रखिए।
हाँ जी हाँ जी।
जी
हेलो।
जी नरेश।
हाँ नमो नारायण जी नरेश जी।
हाँ जी, गुड़िया के योग के बारे में पूछना है जी मैंने।
जी नाम बताइए उनका।
हेलो, हाँ जी, गुड़िया के योग के।
जी नरेश, नरेश आपसे यहाँ पर रिक्वेस्ट है कि अपनी टीवी का जो वॉल्यूम है उसे कम कर लें ताकि आपको आवाज़ जो है अच्छे से सुन पाए और हम भी आपके प्रश्न को सुन पाए।
हाँ मैंने कर दिया जी।
जी
आठ जून उन्नीस सौ इक्यानवे जी।
जी 8 जून 1991, समय बताइए।
समय सात पैंतीस शाम जी।
हेलो।
और सात बजकर पैंतीस मिनट
हाँ जी, शाम को जी।
शाम के जी। अ, क्या नाम है बच्चे का?
ज्योति रानी जी।
ज्योति जी। क्या जानना चाहेंगे आप इनके लिए?
उनके योग के बारे में जान रहा हूँ जी, शादी करनी है जी, कब योग है
वैवाहिक योग के बारे में। ठीक है नारायण जी। देखिए, वृश्चिक लगन का जन्म है और मंगल इनके भाग्य घर में नीच के बैठे हैं। मांगलिक योग तो बिल्कुल भी नहीं है। कुंडली बड़ी शानदार है। वृश्चिक लगन का जन्म है। पंचम भाव में चंद्रमा मीन राशि में बैठे हुए हैं, जन्म राशि मीन बनती है। तो इनका अगर वैवाहिक योग हम देखते हैं, इनके अगर ग्रहों के हिसाब से यदि हम, अ, इनका वैवाहिक योग देखते हैं तो अक्टूबर 2018 तक ईश्वरीय कृपा से, नारायण कृपा से, bhagwan vishnu के आशीर्वाद से इनका विवाह संपन्न होगा। बड़े अच्छे परिवार में शादी होगी और बहुत अच्छा व्यापारिक इंसान मिलने के योग ज़्यादा बन रहे हैं, क्योंकि पति भाव में, सातवें भाव में बुध बैठे हुए हैं और बुध वृख राशि के हैं। अब शुक्र की राशि में यदि बुध बैठेंगे सेवंथ हाउस में तो बच्चे को व्यापारिक पति मिलता है। तो आप बिल्कुल जल्दबाजी ना करें, बिल्कुल घबराएं ना। उपाय के तौर पे आपको एक सजेशन देंगे, एक बृहस्पति का यंत्र आप बोलिएगा, बृहस्पति का यंत्र शुद्ध करके गुरुवार के दिन बच्चे के गले में डाल दीजिए और हो सके तो एक पीला पुखराज चार रत्ती का पहना दीजिए, जरूर कल्याण होगा। नरेश जी, नमो नारायण जी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया अपना सवाल रखने के लिए। अगले कॉलर चरखी दादरी से मोहित फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। मो-, मोहित, अपना सवाल रखिए।
मेरी मेरी डेट ऑफ बर्थ सत्ताईस नौ उन्नीस सौ अठानवे है।
जी। सत्ताईस नौ उन्नीस सौ
अठानवे।
जी, समय बताइए।
सवा सात।
सुबह का है?
हाँ।
जी बताइए, क्या जानना चाहेंगे आप मोहित जी?
मैं मेरी नौकरी के बारे में, नौकरी कब लगेगी मेरी?
नौकरी कब लगेगी आपकी? सरकारी नौकरी के लिए कोशिश कर रहे हैं?
हाँ।
जी देखिए, कोई घबराने की बात नहीं। आपकी कन्या लगन की कुंडली है, बड़ी शानदार कुंडली है। लगन में शुक्र, सूर्य, बुध, लगन में सूर्य जब आ गए हैं, सरकार के साथ तो आपका संजोग बनाएंगे ही बनाएंगे। थोड़ी मेहनत कीजिए, फरवरी 2019 तक ग्रह आपकी फेवर में है। ईश्वरीय कृपा से, नारायण कृपा से आपकी जॉब जरूर लगेगी, लेकिन इस वर्ष में कोई योग नहीं। 2018 में भी चांसेस कम है, 2019 में आपके गवर्नमेंट जॉब के योग बनते हैं, आपको जरूर सफलता मिलेगी। उपाय के तौर पे मित्र आपने क्या करना है, एक हरा पन्ना दाहिने हाथ की चीची उंगली में पहनना है और एक हरे रंग का रुमाल अपने पास रखें और पक्षियों को रोजाना दाना डालें, आपका कल्याण होगा। नमो नारायण जी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया अपना सवाल रखने के लिए। अगले कॉलर भिवानी से रामसुंदर फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं, अपना सवाल रखिए।
हेलो।
जी।
हेलो।
हाँ नारायण जी बोलिए, आपका आवाज आ रही है, बोलिए।
हाँ जी, मेरा नाम श्याम सुंदर है।
श्याम सुंदर जी बताइए, डेट ऑफ बर्थ समय आपका।
बारह तीन इक्यासी।
12 मार्च 85, समय बताइए।
Eighty one.
81
हाँ जी।
जी, समय बताइए नारायण जी।
समय साढ़े चार बजे।
सुबह का शाम का जी?
शाम को।
शाम का जी। क्या जानना चाहेंगे नारायण जी आप?
क्या जी?
क्या जानना चाहेंगे सुंदर जी?
ये
जी
खैर करक लगन की कुंडली है और करक लगन ज़्यादातर अनस्टेबल कुंडली होती है ज़्यादातर। आपकी आवाज़ आपको सुनाई दे रही है सुंदर जी?
हम्म, हाँ जी, सुनाई दे रही है आपकी।
क्या प्रश्न, क्या प्रश्न क्या है आपका, क्या जानना चाहेंगे आप?
मेरा काम काज नहीं चल रहा और शरीर भी ठीक नहीं रहता।
जी, कोई ऐसी बात नहीं है। आप एक आपको छोटा सा उपाय बता रहे हैं, वो उपाय कीजिए क्योंकि बृहस्पति की महादशा चल रही है और कोई ऐसी बात नहीं है। लगन में जब राहु बैठे हुए हैं तो थोड़ी पेट की परेशानियां, सिर दर्द की परेशानियां, बैक पेन और कमर में दर्द, थोड़ी थोड़ी ऐसी छोटी छोटी परेशानियां देते हैं ये। कभी कभी राहु जब लगन का है तो ऑपरेशन के भी हालात बना देते हैं, लेकिन आप बिल्कुल ना घबराएं। उपाय के तौर पे क्या करेंगे आप, हर शनिवार गायों को चारा डालें अपने वजन के बराबर का, और शनिवार किसी मजदूर को आपने खाना खिलाना है। महीने में कम से कम 2 बार आप मजदूर को खाना खिलाएं, एक वर्ष तक बीमारियों से भी छुटकारा मिलेगा, काम में भी बरकत मिलेगी, तरक्की मिलेगी। नमो नारायण जी, कल्याण हो आपका।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया अपना सवाल रखने के लिए। अगले कॉलर फतेहाबाद से गुलशन फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। गुलशन, नारायण भविष्यवाणी में बहुत बहुत स्वागत है आपका, अपना सवाल रखिए।
मेरे बेटे के बारे में पूछना है।
जी
जी देवी जी, नाम बताइए बच्चे का।
मोहित, मोहित मोंगा।
जी, डेट ऑफ बर्थ बताइए उनका।
18 नवंबर उन्नीस सौ बानवे।
जी, 18 नवंबर 1992, समय बताइए उनका।
उन्नीस सौ बानवे सुबह ग्यारह बजकर छब्बीस मिनट।
जी, क्या जानना चाहेंगे आप उनके लिए?
सुबह फत-, फतेहाबाद हरियाणा।
जी जी
ये ना अभी ये मेरा बेटा ना प्राइवेट जॉब कर रहा है, कि अभी तक कोई प्रमोशन नहीं, कुछ नहीं।
जी
और किसी ने कहा है इसके शादी के बाद अभी तक तो अनमैरिड है, और ये भी कहा है किसी ने इसके ऊपर है ना झूठे आरोप लगेंगे।
हम्म हम्म
गुरुजी कोई अच्छा उपाय बता दीजिए मेरे बच्चे।
बिल्कुल आप ना घबराएं देवी जी, ऐसी कोई बात नहीं है और बिल्कुल आप चिंता ना करें। अभी इनके महादशा चल रही है सूर्य की इस कुंडली के मुताबिक, और अभी जनवरी तक बुध की दशा है। बिल्कुल कोई ऐसी बात नहीं है कोई आरोप वाली। और थोड़ा सा क्या लगन में शनि बैठे हुए हैं तो आपको छोटा सा एक दो टोटके तो एक दो उपाय बताएंगे। उपाय कीजिएगा, जरूर सफलता मिलेगी, जरूर कल्याण होगा। उपाय क्या करना है, सूर्य को रोजाना जल देना है, हनुमान चालीसा रोजाना पढ़ना है, और आपने क्या करना है, लाल रंग से इनको थोड़ा सा बचा के रखना है, रेड कलर अवॉइड करें, और हो सके तो सफ़ेद रंग ज़्यादा यूज़ करें। यदि हो सके तो एक आपके जितने भी पुराने जूते चप्पल हैं जो आप कभी पहनते ही नहीं है, घर में पड़े हैं पड़े हैं, पुराने कपड़े जो पड़े हैं जो आप कभी यूज़ नहीं कर रहे, वो भी सारे के सारे बाहर आप कोई गरीब को दान कर दीजिए, जरूर कल्याण होगा। नमो नारायण जी।
तो देवी जी,
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया अपना सवाल रखने के लिए। अगले कॉलर इलाहाबाद से विद्याभूषण फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं, अपना सवाल रखिए।
जी प्रणाम।
जी नारायण जी, नारायण जी।
प्रभु हमारी न बेटी है शुभांगिनी।
शुभांगिनी, बहुत सुंदर नाम है शुभांगिनी जी, बताइए।
जी जी अट्ठाईस अट्ठाईस नौ तिरासी को पैदा हुई है।
अट्ठाईस नौ
तिरासी
जी
दस पैंतीस रात को बॉम्बे में।
एटी थ्री और दस पैंतीस रात्रि
जी जी बॉम्बे में।
जी, बॉम्बे में। जी बताइए साहब, क्या जानना चाहेंगे?
इसकी शादी इसकी शादी नहीं हो पा रही है और बहुत से लोग कह रहे हैं गुरु चांडाल योग है, क्या है, ये है, कब तक हो पाएगा, कैसे हो पाएगा।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। थोड़ा सा आंशिक कालसर्प योग था, वो भी भंग हो चुका है, कोई ऐसी बात नहीं है। और कोई गुरु चंडाल योग ठीक है, गुरु छठे घर में जब बैठे हैं, केतु के साथ बैठे हैं, यदि राहु के साथ होता तो पूर्ण चांडाल योग बनता है। विवाह में थोड़ी देरी हो जाती है कभी कभी श्रीमान जी, लेकिन घबराने की बात नहीं, क्योंकि इनका मिथुन लगन है और इनका जो बृहस्पति है ना, वो सिक्स हाउस में बैठे हुए हैं। कभी कभी थोड़ी सी देरी करते हैं, लेकिन इनको तो इतना अच्छा व्यापारी इंसान मिलेगा, आप सोच नहीं सकते। इतनी अच्छे घर में शादी होगी, आपने कभी उम्मीद भी नहीं की होगी। दूसरी बात, इनके बृहस्पति की महादशा भी चल रही है और वर्तमान में 26 जनवरी 2018 तक अभी सूर्य का अंतर है, तो आप प्रयास कीजिए 26 जनवरी सन 2018 तक ईश्वरीय कृपा से आप बच्चे, बच्चे का जो मंगल कार्य है वो सफल हो जाएगा, इनको अच्छा कोई इनको वर जरूर मिल जाएगा। उपाय के तौर पे आपने क्या करना है श्रीमान जी, आप क्या करेंगे, पीले रंग के फूल लेने हैं और जितनी बच्चे की आयु हो गई है उतने गिन लीजिए। मान लीजिए बच्चा आपका 27 साल का हो गया तो 27 पीले रंग के फूल लीजिए और माँ भगवती के चरणों में सच्चे मन से prarthna करके चढ़ा दीजिए गुरुवार के दिन, जरूर कल्याण होगा। नमो नारायण जी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया अपना सवाल रखने के लिए। अगले कॉलर चंडीगढ़ से वरिंद्र फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। नारायण भविष्यवाणी में बहुत बहुत स्वागत आपका, अपना सवाल रखिए।
हाँ जी मैडम, मैं अपने बारे में पूछना चाहती हूँ।
जी।
जी।
हाँ जी, तीन नवंबर उन्नीस सौ सत्तर।
3 नवंबर 1970, समय बताइए जी आपका।
हाँ जी, समय छः बज के पैंतालीस मिनट सुबह।
जी, क्या नाम है आपका पूरा?
वरिंदर कौर।
सुबह 6:45 जी।
हाँ हाँ जी।
जी, जन्म स्थान आपका देवी जी?
जन्म स्थान गुजरात का है।
जी, क्या जानना चाहेंगे देवी जी आप?
हाँ जी, ये पंडित जी की मेरी सेहत नहीं कभी ठीक नहीं रहती, कभी होती है, नहीं तो पैरों में दर्द, कभी सिर में दर्द, तो सेहत के बारे में बताओ और मेरा भविष्य कैसा है आने वाला।
जी, आपका आने वाला समय कैसा है अगर इस पे हम विचार करते हैं देवी जी, जुलाई 2019 तक मंगल की महादशा है, थोड़ा ऑपरेशन के हालात बन सकते हैं, थोड़ा हेल्थ पर ध्यान रखिए।
हाँ।
थोड़ा सा आपने क्या करना है, गुस्से पे कंट्रोल रखिए, जल्दबाजी ना करें और वाहन हो सके तो थोड़ा गाड़ी अगर आप चलाती हैं या कार में या बाइक पे कभी जाते हैं तो आप थोड़ा सा सावधान रहें। बारहवें घर में मंगल है, जैसे ही मंगल की दशा निकलेगी उसके बाद आपका जरूर कल्याण होगा। उपाय के तौर पे अगर हम स्वास्थ्य की बात करें या आपके काम की बात करें तो आपके लगन के अंदर क्या तुला लगन है और लगन में सूर्य, शुक्र, बुध, गुरु चार ग्रह आपके एक साथ बैठे हैं। आपने क्या करना है, पीले रंग का परहेज करना है, सफेद रंग को बढ़ावा देना है और हो सके तो गुरुवार के दिन पीले चने की दाल जो है मंदिर में दान करनी है, पीले कपड़े में बांध करके, आपका जरूर कल्याण होगा। नमो नारायण जी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया अपना सवाल रखने के लिए। अगले कॉलर हरियाणा से राजेश फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। राजेश, अपना सवाल रखिए। जी राजेश, अगर आप सुन पा रहे हैं तो अपना सवाल रखिए।
जी।
तो आप दोबारा संपर्क जोड़ने की कोशिश कर सकते हैं, क्योंकि आचार्य जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं।
अच्छा, अभी हम जी तो
आपकी तमाम जो समस्याएं हैं जिनका समाधान नहीं हो पा रहा है उनका उपाय नारायण जी आपको बताएंगे। टीवी स्क्रीन पर लगातार फोन नंबर फ्लैश हो रहा है, तो आप कॉल कर सकते हैं हमें।
तो नेहा जी, हम ही अभी जो एक हमारा किसानों की बात चल रही थी, तो हमारे जो kisan bhai हैं, किसान भाइयों के लिए आज एक हम mahaupay लेके आए हैं।
जी जी हम्म
ऐसा उपाय जो हमारे kisan bhai इतने हजारों सालों से इस देश की धरती के ऊपर कहीं ना कहीं परेशानियों को झेल रहे हैं, ताकि वो भविष्य में ना झेलें, ये एक mahaupay हर वो kisan bhai करे जो खेती करता है। आपके खेत में बरकत नहीं हो रही, वो kisan bhai जो तिल तिल करके आज के दिन मर रहा है, सरकार की नीतियों की वजह से चाहे हो, चाहे वो वर्तमान हालात की वजह से हो, चाहे कर्ज की वजह से हो, आज दोस्तों मैं उन किसान भाइयों के लिए वो mahaupay बताने जा रहा हूं। आप रिकॉर्ड कर लीजिए, समझ लीजिए, लिख लीजिए, और फिर भी दोस्तों नहीं समझ आए तो आप ये प्रोग्राम के पश्चात हमारे फेसबुक पेज के ऊपर, आप नारायण भविष्यवाणी के पेज के ऊपर आप जाए, वहां पे आपको पूरी रिकॉर्डिंग मिलेगी। दोस्तों उपाय क्या करना है, kheti me barkat के लिए, खेती में तरक्की के लिए आपने एक kalash लेना है, एक मिट्टी का kalash लेना है, उसके अंदर आपने सवा किलो गुड़, सवा किलो गुड़ के साथ में आपने डालनी है सवा किलो अनाज। अनाज क्या डालेंगे, हरे साबुत मूंग की दाल, सवा किलो चावल डालने हैं अपने साथ में, साबुत चावल, थोड़ी सी कपूर का एक टुकड़ा डालना है, थोड़ा एक चांदी का टुकड़ा डालना है और एक थोड़ा सा तांबे का टुकड़ा साथ में डालना है। दोस्तों साथ के अंदर आपने क्या करना है, एक सुपारी डालनी है साबुत, और एक आपने क्या करना है, मंदिर से, थोड़ी गुरुद्वारा साहब से, थोड़ी सी आपने गौशाला से, थोड़ी कचहरी से और थोड़ी नहर के किनारे से मिट्टी लेके आनी है। वो मिट्टी भी आपने साफ करके छान करके क्या करना है, kalash के अंदर डालनी है। दूसरा दोस्तों, जो आपके आसपास में खेत की जो मिट्टी है उसको साफ करके छान के बाकी kalash को मिट्टी से भर लीजिए। उस kalash को दोस्तों आपने क्या करना है, सोमवार के दिन प्रातःकाल के समय में bhagwan vishnu का ध्यान करके, माता रानी का ध्यान करके, देवी देवताओं का ध्यान करके और बरकत के लिए prarthna करके आपने आपके जो खेत का जो मिडिल प्लेस है, जो खेत का बीच का हिस्सा है, जो मध्य स्थान है, उसके अंदर दोस्तों आपने क्या करना है, उस मटके को दबा देना और prarthna करनी है कि हे विष्णु भगवान, हे waheguru जी, हे नारायण जी, मेरे खेत में बरकत हो, मेरी तरक्की हो, मेरे परिवार की तरक्की हो, हमारे वंश की तरक्की हो और हमारी खेती दिन दुगना रात चौगुनी तरक्की करे। ऐसी prarthna करते हुए दोस्तों आपने ये मटके वाला उपाय करना है खेत के मध्य में, आपको बरकत मिलेगी। आपकी चाहे नरमे की फसल है, चाहे आपकी धान की फसल है, चाहे आपकी कोई fruit की फसल है, चाहे सब्जियों की फसल है, आप अपने खेत के मध्य स्थान में ये उपाय जरूर करना दोस्तों, जरूर कल्याण होगा आपका।
बिल्कुल, तो ये आज का महा उपाय है जो किसान, किसानों के लिए स्पेशली नारायण जी ने बताया, तो आप इस महा उपाय को जरूर अपनाएं।
जी
और इसी के साथ अगले कॉलर दिल्ली से आलोक फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। आलोक, नारायण भविष्यवाणी में आपका बहुत बहुत स्वागत है, अपना सवाल रखिए। जी आलोक।
मैम मैं पूछ रहा था मेरे काम में तरक्की क्यों नहीं होती?
हम्म।
सर मेरी तरक्की क्यों नहीं होती अपने काम में?
जी आलोक।
जी, आपका नाम बता, पूरा नाम आलोक है आपका? डेट ऑफ बर्थ समय बताइए आपका आलोक जी।
जी आलोक Singh. Ma'am date of birth मेरा उनतीस ग्यारह उन्नीस सौ चौरानवे
जी
और आलोक सिंह।
जी, समय बताइए जन्म का आपका।
तो मैं साढ़े पाँच बजे
साढ़े पाँच बजे शाम का, सुबह का।
सुबह का।
जी, क्या जानना चाहेंगे आप जीवन की तरक्की के बारे में,
जी। सर काम की तरक्की के बारे में।
काम की तरक्की के बारे में? देखिए, लगन में शुक्र राहु एक साथ विराजमान है, कोई ऐसी बात नहीं, तरक्की तो बहुत करेंगे जिंदगी में। 2024 तक राहु की महादशा भी चल रही है, तो आप चिंता बिल्कुल ना करें। एक गोमेद का पत्थर जरूर पहनिए हाथ के अंदर, हो सके तो आपने सफेद रंग को थोड़ा प्राथमिकता ज्यादा दीजिए और व्यापार के ऊपर कंसंट्रेट कीजिए। आपका कहीं ना कहीं मुझे लगता है एनर्जी डाइवर्ट हो रही होगी, क्योंकि राहु की दशा चल रही है, एनर्जी डाइवर्ट हो जाती है। एनर्जी डाइवर्ट जैसे ही होएगी आपका काम से ध्यान से मन हट गया और उसके पश्चात आप दोष देते हैं कि जी मेरा काम नहीं चल रहा। आप अपने काम पे थोड़ा मन लगा के मेहनत कीजिए, आपका आने वाला वक्त बहुत अच्छा है। उपाय के तौर पे मित्र आपको एक गोमेद का पत्थर है, मोर के पंख आपको सिरहाने की तरफ बिजनेस प्लेस पे लगा के रखने हैं। गौशाला में जाकर के आपने क्या गाय को सफेद रंग की मिठाई खिला के आइए, किसी भी एक शुक्रवार के दिन आपका जरूर कल्याण होगा।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आलोक। किसी के साथ अगली कॉलर दिल्ली से गोदावरी फोन लाइन पर जुड़ चुकी हैं। गोदावरी, अपना सवाल रखिए।
हाँ जी नमस्कार पंडित जी।
जी नमस्कार, राम राम, नमो नारायण। बताइए देवी जी।
हाँ जी मैंने अपने बेटे के बारे में पूछना है जी।
जी नाम बताइए देवी जी।
जितेंद्र जितेंद्र सिंह है वैसे घर में बिक्की बोलते हैं उसको।
जी बताइए, डेट ऑफ बर्थ बताइए उनका,
उन उन्नीस अक्टूबर अक्टूबर उन्नीस अक्टूबर चौरासी सन चौरासी का।
समय बताइए देवी जी।
समय जी तीन बज के दस मिनट पे है।
दोपहर का है जी?
हाँ, रात को तीन बज के दस मिनट।
जी, क्या जानना चाहेंगे देवी जी?
जानना चाहती हूँ जी, एक तो इसकी शादी नहीं हो रही है, शादी का कोई योग नहीं बन रहा है।
जी।
दूसरा इसकी तबीयत भी ठीक नहीं रहती है, बुद्धि भी ऐसी चंचल सी है।
अच्छा जी, कोई बात नहीं देवी जी, सिंह लगन का जन्म है और इनकी कुंडली में खास बात क्या आ रही है कि इनकी कुंडली में शुक्र जो है केतु के साथ फोर्थ हाउस में बैठे हुए हैं और इनका होरोस्कोप को यदि आप बारीकी से देखेंगे शुक्र की महादशा चल रही है, तो आपको कोई ऐसी बात नहीं, बहू बहुत अच्छी मिलेगी, बच्चे के लिए बहुत सुंदर पत्नी मिलेगी, बहुत बुद्धिमान पढ़ी लिखी लड़की जीवन में आएगी।
मन, हाँ तो।
जून 2018 से पहले पहले विवाह हो जाएगा, अच्छे घर में होगा, अच्छे परिवार में होगा। उपाय के तौर पे आपने क्या करना है, हनुमान जी के मंदिर में आपने लाल रंग की मिठाई चार मंगलवार दान करनी है और चार शुक्रवार के दिन आपने माँ भगवती के मंदिर में लाल फूल चढ़ा के आने हैं। आपका जरूर कल्याण होगा देवी जी। नमो नारायण जी।
चलिए गोदावरी जी बहुत बहुत शुक्रिया। इसी के साथ अगले कॉलर चीमन लाल फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं, अपना सवाल रखिए।
पंडित जी नमो नारायण जी।
नमो नारायण जी, नमो नारायण जी। चिमनलाल जी, नारायण भविष्यवाणी में स्वागत है, बताइए जी।
पंडित जी मे, मेरी कॉल मेरी कॉल दे रहा से लेना मड़ा जा। मैं मैं मेरी लड़की है रोमिका गोयल।
रोमिका गोयल जी, बताइए नारायण जी।
हाँ जी, उसका डेट ऑफ बर्थ है आठ बज के चौंतीस मिनट पी एम।
जी, डेट डेट ऑफ बर्थ बताइए।
तो पंजाब में उसका जन्म हुआ था जी। अट्ठाईस जुलाई उन्नीस सौ अठासी।
अट्ठाईस जुलाई उन्नीस सौ
अठासी, एटी एट जी।
जी एटी एट। समय समय आ गया आपका। चलिए बताइए, जन्म स्थान कहाँ पे है इनका?
हाँ, पंज रामपुरा फूल पंजाब में है जी।
जी बताइए जी, क्या जानना चाहेंगे गोयल साहब आप?
पंडित जी मेरे तो यानी कि लड़की की शादी के लिए बड़ी दिक्कत हो रही है जी।
आप बिल्कुल ना घबराएं। देखिए इनके सुनिए सुनिए, कोई बात नहीं, सुनिए आप हमें सुनिए। राहु की महादशा चल रही है अभी इनको और 2025 तक है। इसमें भी गहराई में देखेंगे 24 मई 2018 तक बुध की दशा है। बुध की दशा के अंदर अगर और बारीकी से में देखेंगे प्रत्यंतर दशा जो सब पीरियड दशा अभी प्रेजेंट में चल रही है वो है 29 दिसंबर 2017 तक बृहस्पति। आप प्रयास करी कीजिए। आपको एक छोटा सा उपाय बताता हूँ। विष्णु भगवान ने चाहा तो इसी वर्ष 29 दिसंबर तक बच्चे का विवाह हाथ पीले हो जाएंगे। दूसरी बात मित्र, क्या करना है, इनकी कुंडली में गुरु शुक्र इनके फोर्थ हाउस में बैठे हुए हैं। सिर्फ आपने एक ये दो ग्रहों का कंपटीशन हो रहा है। गुरु कहता है मैं बलवान, शुक्र कहता है मैं बलवान, क्योंकि दोनों एक साथ बैठे हुए हैं फोर्थ हाउस में, विलंब हो रहा है। एक से एक अच्छा रिश्ता आपके पास आएगा, एक से एक अच्छे परिवार के रिश्ते मिलेंगे आपको, बिल्कुल ना घबराएं। आपको करना है क्या, एक छोटा सा उपाय करना है। आपने हर शुक्रवार मंदिर में जाकर के बच्चे को साथ ले जाएं अगर हो सके तो, और कोई युवा ब्राह्मण को सफेद रसगुल्ले दान करके आए। शर्त यह है कि युवा ब्राह्मण को ही देने, आपने वृद्ध ब्राह्मण को देंगे तो बृहस्पति का उपाय होगा। आपने उपाय करना है शुक्र का। सफेद रंग के कपड़े का दान करवा दीजिए किसी भी शुक्रवार के दिन युवा ब्राह्मण को। विष्णु भगवान ने चाहा नारायण जी इसी वर्ष 29 दिसंबर तक बच्चे का कल्याण हो जाएगा। नमो नारायण जी गोयल साहब जी।
चलिए बहुत बहुत शुक्रिया अपना सवाल रखने के लिए। अगली कॉलर कविता फोन लाइन पर जुड़ चुकी हैं। कविता, नारायण भविष्यवाणी में बहुत बहुत स्वागत है आपका, अपना सवाल रखिए।
जी कविता अगर सुन पा रही हैं तो अपना सवाल रखिए।
जी, लगता है कनेक्शन नहीं हो रहा।
जी तो आप दोबारा जुड़ने की कोशिश कर सकते हैं, क्योंकि लगातार टीवी स्क्रीन पर जो फोन नंबर है फ्लैश हो रहा है।
जी
नारायण जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जो भी आपकी समस्याएं हैं उनका समाधान, उनके उपाय नारायण जी आज बता रहे हैं। तो हम बात किसानों की कर रहे थे, महा उपाय अभी नारायण जी ने बताया, जो कि महा उपाय अगर किसान करेंगे तो उनके लिए बेहद ही लाभदायक ये उपाय सिद्ध होगा।
जी। देखो दोस्तों, इस उपाय के बारे में मैंने आपको, मैं हमेशा कहता हूं कि किसानों का भला होगा, क्योंकि आपको पता है किसान के घर में यदि ब्याह शादी होती है, किसान यदि मकान बनाता है, किसान के घर में बच्चा पैदा होता है, किसान के घर में यदि खुशी आती है, किसान के घर में यदि kheti me barkat मिलती है, 140 प्रकार की industri जो है वो इस देश की चलती है सिर्फ एक किसान के ऊपर। किसान मकान बनाएगा, आपके गाड़ियां चलेंगी, ट्रक, ट्रक चलेंगे, टायर घिसेंगे, सीमेंट बजरी रेता बिकेगा, पूरे देश की इंडस्ट्रियां चलेंगी।
हम्म।
एक किसान की यदि खेती चलती है, एक किसान यदि खुश होता है दोस्तों, तो 140 प्रकार की इंडस्ट्रियां हमारे देश की रन करती हैं और जिससे हमारे देश की अर्थव्यवस्था हमेशा बढ़ती है। तो दोस्तों किसान का हमने ध्यान रखना है हमेशा।
बिल्कुल, देश की अर्थव्यवस्था के लिए किसान का बहुत बड़ा हाथ है और महा उपाय भी आज नारायण जी ने बताया।
जी
बहुत बहुत शुक्रिया नारायण जी हमारे साथ जुड़ने के लिए।
जी।
तो उम्मीद करते हैं कि नारायण भविष्यवाणी के जरिए जो भी आपके सवाल हैं, ये जो भी आपकी समस्याएं हैं, उनका समाधान जरूर हो पाया हो। तमाम उपाय नारायण जी ने आपको बताए हैं। रोजाना हम 8 बजे हाजिर होते हैं, जो भी आपकी समस्याएं हों उनके लिए उनके उपाय नारायण जी आपको बताएंगे। चलिए फिलहाल हमें दीजिए इजाजत, नमस्कार।
नमो नारायण।